किसी एक परसन ने वाँ पर कोशन पूछा हुआ था How to study 17 hours a day कैसे 17 गंटे एक दिन में पढ़ाई करी जाए उसका एक आंसर एक लड़के ने दिया हुआ था मुझे उनका नाम भी भूल चुका है मुझसे एज में कम से कम वो 10 साल छोटे होंगे मेरे वो student भी नहीं है मेरा कोई relation भी नहीं है उनसे बड़ उनका आंसर पढ़के मैं as a teacher बहुत motivate हुआ बहुत motivate हुआ उन person की story कुछ ऐसे है मैं उनका नाम भूल चुका हूँ I am extremely sorry for that मेरी problem है मैं नाम भूल जाता हूँ शायद उनका नाम संदीव था पर मुझे नाम याद नहीं है वो आज से 6-7 साल पहले IIT Bombay में PhD कर रहे थे उन्होंने बोला कि मैं gate exam की त्यारी कर रहा था मेरा B.Tech pass out हुआ था मेरा कहीं पर भी unfortunately placement नहीं हो पाया था मेरी job लग गए थी मैंने job छोड़ दी और अगर पढ़ाई करता हम यूँ तो मेरी efficiency बहुत जादा कम है ठीक है ठीक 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 तो efficiency बहुत जालग आप है तो मैंने पता क्या सोचा मैंने सोचा कि मैंना अपना कोई library जोईन कर लेना हूँ घर के बास ठीक है पूरे दो गंटे की यानि कि 10-12 गंटे पढ़ने की कोशिश करी कोशिश करी तो सिरफ कितने गंटे पढ़ पाया efficiency से सिरफ दो गंटे पढ़ पाया मेरे माबाब भी मुझे डानते रहते थे special on ने ने reference अपनी मदर का दिया हुआ था मेरी ममी मुझे डानती रहते थे कि तुने ड्रॉप ले लिया तुने अपनी जॉब छोड़ दी और देख ले आज क्या हालत है तो बिल्कुल नहीं पढ़ता है दो गंटे पढ़ा करा फिर मैंने दीरे-दीरे बिल्ट अप करना शुरू किया जब तक एक डेड़ दो महीना भी था तब तक मेरी वो जो एफिशेंसी थी पर सुबह से लेकर रात तक लाइबरेरी में रहता था ठीक है सुबह लगबग 10 बजे के करीब शाम को लगबग 7 बजे के करीब आपीस आ जाता था मैंने देखा मेरी एफिशेंसी जो है वो four four and half hours five hours के आसपास पहुंच चुकी है फिर मैंने ये सोचा सितंबर अक्तूबर आ चुका था तब तक गेट का एक्जाम फैबरेरी के आसपास होता है तो मैंने सोचा कि यार मैं तयारी तो कर रहा हूं घर बैठके तयारी कर रहा था ओविसली मैं ठीक है खराब मार्क्स आये थे बहुत ही खराब मार्क्स जब मैंने उसका रिजल्ट लाइबरेरी में देखा तो मैं रोने लग पड़ा हूं ठीक है क्यों क्योंकि मेरे को मैंनत करते हूं अभी तीन-चार महीने हो चुके थे दीरे-दीरे मेरा लैवल भी बढ़ चुका था मैंने अपने आपको वार जोन में कनवर्ट किया कि अब यह वार है आइदर डू और डाई सिचुएशन है मैंने धीरे-धीरे-धीरे-धीरे अपने लैवल को बढ़ाना और शुरू किया मेरा पागलपन इस हद तक बढ़ चुका था कि दिवाली आई भाया दू जाया कोई और सा लाइबरेरी की क्यों तो कि अब मैं सुबह साथ बजे वहां जाता था और कभी-कभी रात को बारा एक दो बजे वहां से वापीस आता था तो कीज मेरे पास थी मैं ही वो परसन था जो रात को लाइबरेरी को बंद करता था मैं ही वो परसन था जो सबसे पहले जो सबसे पहले लाइबरेरी को आके खोलता था तो जो नून इस हद तक बढ़ चुका था कि जो मेरी माँ मुझे आज से 5-6 महिने पहले कहा कर दी थी कि तुम कुछ भी नहीं पढ़ते हो कि उमने ड्रॉप येर ले है तुमने अपनी जॉब छोड़ी है आज वही मेरी माँ मुझे कहती थी कि शायद इसके उपर किसी ने जादू टोना कर दिया है और ये परसन जो है पता नहीं क्या हो गया ना किसी रिष्टेदार गिया जाता है ना किसी दोस से बात करता है सिरफ लाइबरेरी से घर और घर से लाइबरेरी जाता है दीरे दीरे एक ऐसा समय आ गया था कि जब मैं पिछले लास्ट के दो-तिन महीले मैं सत्रा घंटे तक उस लाइबरेरी में पड़ा रहता था एक ऐसा समय आया कि उस जगा के जो मुनसीबल काउंसलर थे उनको भी बुलाया गया कोई लाइबरेरी का कुछ उध्गार्टन वग फिर मेरा फैबरेरी में रिजल्ट आया और रिजल्ट में उन्होंने कुछ नहीं लिखा हुआ था और लिखना भी नहीं चाहिए यह आप भी उस बात को जानेंगे क्यों क्योंकि आप सब लोग डेस्टीनेशन के बारे में सोच रहे हैं इस नौट अबाउट नहीं है जो एक इनसान को बनाती है रिजल्ट नहीं रिजल्ट नहीं तो होप सो आप भी अपने आपको पुश मारेंगे इट सौल अबाउट जञशनी नौट अबाउट देस्टीनेशन थीक है मेहनत करते रहेंगे आज नहीं तो कल किसी न खिसी एक्जाम में तो सफल हो होंगे एक्जाम से भी ज्यादा मेंटर करता है जिन्दगी में सपल होना और मुझे लगता है कि वो जरूर आप होंगे ठीक है